जब कोई लड़की शादी करके नए घर आती है तो उसे नए रिष्टे भी मिलते हैं मगर इन रिष्टों को निभाने के लिए सोच अच्छी हो तो ससुराल से जुड़ा हर एक रिष्टा अच्छा होता है बात अगर ससुर की करें तो शादी के बाद वही भव का दूसरा पिता बन जाता है वेल बॉल्लिवोड में तो ऐसी कई एक्रिसीज हैं जिनकी अपने ससुर के साथ खूब पढ़ती है यानि वही उनके लिए ससुर के रूप में दूसरे पिता हैं तो चलिए जानते हैं कौन सी हैं वो बॉल्लीवोड हसीना हैं जिनकी अपने ससुर के साथ खूब जमती है। देपिका पादुकोन एक टैलेंटेड एक्ट्रेस के साथ साथ घरेलू महिला भी हैं। फिल्मों में वो बॉल्ड होती हैं लेकिन ससुराल में एक आदर्श भहु की भूमी का निभाती हैं। देपिका की न सिर्फ अपनी सास के साथ खूब जमती है बलकि वो अपने ससुर जगजीत सिंग भवनानी को भी पिता का दर्जा देती हैं। देपिका ने खुद एक इंटर्व्यू में कहा था कि वो अपने ससुर को अपने सगे पिता जैसा ही मानती है। इस मामले में तो पूर्व विश्व सुंदरी इश्वर्या राई भी काफी आदर्श भहु कहलाती हैं। ससुर अमिताब के साथ एश की गजब की बॉंडिंग है। सोनम कपूर की जितनी अपनी सास के साथ बनती है उससे कई गुना ज्यादा क्लोज वो अपने ससुर की हैं वो अक्सर अपने लौज के साथ वैकेशन मनाने जाती हैं सोनम अपने ससुर को कितना मानती हैं इस बात का अंदाजा तो आप उनको उस इंटर्व्यू से लगा सकते ह जब उन्होंने कहा था मैं एक पापा का घर छोड़ कर दूसरे पापा के घर आ गई हूँ प्रियंका चोपड़ा बात रिष्टों को बखुबी निभाने की हो और प्रियंका का नाम ना आई भला ऐसा कैसे हो सकता है प्रियंका ना सिर्फ एक सफल अभी नेतरी हैं बलकि एक अच्छी भव भी हैं वो ना सिर्फ निक का ध्यान रखती हैं बलकि ससुर सास पर खूब प्याल लुटाती हैं ससुर के साथ भी प्रियंका की खूब बनती है सुजैन खान बहले ही सुजैन खान और रितिक रोशन की राहें अलग हो गई हूँ लेकिन फिर भी सुजैन ने कभी ससुराल वालों से अपना रिष्टा खत्म नहीं किया सुजैन आज भी राकेश रोशन को अपने पिता का दर्जा ही देती है और वैसे ही उनका सम्मान करती हैं जैसे पहले करती थी यहां तक कि रितिक से अलग होने के बावजूद भी उनके रिष्टे में कड़वाहट नहीं आई तो यह थी वो स्टार्स जिन्होंने अपने ससुर को ही माना अपना पिता ना सिर्फ माना बलकि उनका पिता की तरह पूरा सम्मान वे पूरी इज़द भी दी आपको कैसी लगी है वीडियो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और तब तक के लिए बोल्ट स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूलें